वैसे तो गुंडागर्दी या गुंडे को ही हीरो बनाना ऐसे टॉपिक पर हमने बहुत सारी फिल्में देखी है दोस्तों। ऐसे ही गुंडे का किरदार निभाने वाले अक्षय कुमार का खतरनाक लुक की मोस्ट अवेटेड film Bachchan Pandey अभी अभी रिलीज हुई है। तो चलिए आज इस फिल्म बच्चन पांडे का रिव्यू करते हैं, वो भी आसान भाषा में। फिल्म रिव्यू शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो की अपडेट पाना चाहते हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। तो क्या हमें सिर्फ अक्षय कुमार का खतरनाक लुक देखकर ये फिल्म देखनी चाहिए या और कुछ भी है इस फिल्म में, जानने के लिए ये वीडियो पूरा देखिए दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। जिसका डर गांव-गांव के लोगों तक पहुंचा है, ऐसा एक गुंडा पैसे कमाने के लिए लोगों को मार देता है, बंदूक उठाता है, दिवाली के पटाखों की तरह गोलियों की आवाज़ करता है और लोगों को हाथ पैर तोड़ना ही उसका मनोरंजन का साधन है। आप समझ ही गए होंगे कि मैं किसके बारे में बात कर रहा हूँ। सही समझे, बागवा के गैंगस्टर बच्चन पांडे यानी अक्षय कुमार के बारे में। फिल्मी दुनिया में डायरेक्शन के सहारे अपनी किस्मत आजमाने वाली मायरा यानी कृति सेनन, जिस पर बच्चन पांडे के जीवन के ऊपर फिल्म बनाने का भूत सवार है। पता नहीं ऐसा कौन करता है, लेकिन फिल्म है तो कुछ भी हो सकता है। यही मायरा आगे चलकर बच्चन पांडे की धीरे-धीरे जासूसी करने लगती है, लेकिन मामला यहाँ अक्षय कुमार के साथ है, जिसकी एक आंख पत्थर की होते हुए भी सब असली और नकली बड़ी आसानी से पकड़ सकती है। और फिल्म की कहानी में ट्विस्ट आ जाता है। जो अभी राक्षस है वह किसी ज़माने में इंसान था, अभी उसकी आंख पत्थर की है, लेकिन उसके सीने में भी दिल था और वह दिल किसी और के लिए धड़कता था। लेकिन ऐसा क्या हो जाता है कि जिस वजह से वो अपने दिल की धड़कन को ही यानी अपने गर्लफ्रेंड को ही बच्चन पांडे मार देता है। और क्या मायरा बच्चन पांडे पर फिल्म बना पाती है या फिर बच्चन पांडे उसे भी मार देता है, इसका जवाब आपको फिल्म देखकर खुद ही ढूंढना होगा। तो चलिए अब बढ़ते हैं कैरेक्टर की ओर। या दोस्तों, अक्षय कुमार बॉलीवुड के स्टार है, इनकी एक्टिंग शानदार रही है, अलग से ही गेटअप में वो और भी जचे हैं। उन्होंने बच्चन पांडे के किरदार को लेकर बेहतरीन एटीट्यूड रखा है। कृति सेनन ने भी अच्छा स्कोप मिला है, जिस वजह से उन्होंने भरपूर इसका फ़ायदा उठाते हुए अच्छा अभिनय से प्रभावित किया है। अरशद वारसी ने भी बहुत दिनों बाद कमबैक करके अच्छा साथ निभाया है। जैकलिन फर्नांडिस की एक्टिंग इतनी खास और नेचुरल नहीं लगी। पंकज त्रिपाठी ने अच्छी कॉमेडी की है दोस्तों। फिल्म में कई मनोरंजक सीन होने थे, और यहीं पर फिल्म मात खा जाती है। फिल्म पॉइंट पर आने में इतना वक्त लेती है कि बोरियत होने लगती है। समझ नहीं आता कि क्यों इतना वक्त लिया जा रहा है। बच्चन पांडे पर फिल्म बनाने की बात माहिरा सीधे सीधे जाकर उसे क्यों नहीं कह जाती है? इतना घुमाकर मंजिल तक क्यों पहुंचे जा जब रास्ता इतना सीधा हो? बच्चन पांडे का खौफ पैदा करने वाले और कॉमेडी सीन सपाट है दोस्तों, इसका वो असर नहीं पैदा करती जितनी बड़ी बातें की गई है। फरहान सामजी एक का निर्देशन औसत दर्जे का है। उन्होंने प्रस्तुतिकरण दमदार नहीं किया गया है और बात कहने में तो उन्होंने बेवजह ज़रूरत से ज़्यादा समय लिया है। एक निर्देशक के रूप में उन्होंने मनोरंजक फिल्म बनानी थी जिस पर वह खरे नहीं उतर पाए, जबकि उनका बजट बड़ा था, बड़े सितारे थे और बड़ा कैनवस भी उन्हें मिला था। बच्चन पांडे की अतीत की प्रेम कहानी और लालजी भगत जो कि मोगन आगाशे है के साथ बदला लेने का असफल कोशिश यहाँ पर की गई है। न लव स्टोरी अपील कर पाती है और न ही लालजी का रिवेंज का एंगल। गुरुजी भावेश जो कि पंकज त्रिपाठी है जैसे किरदार उनका इंट्रोडक्शन तो जोरदार तरीके से किया गया था और इसे उम्मीद भी बनती थी, लेकिन इन किरदारों को लेकर कुछ मज़ेदार सीन देखने को मिले हैं, लेकिन इन्होंने सीधा साइड एंगल इनको कर दिया गया है। अब देखते हैं इस फिल्म की पॉजिटिव बातें। अक्षय कुमार का एक गुंडे का अलग गेटअप, एटीट्यूड, अपने कैरेक्टर को पकड़ के रखना, सिनेमेटोग्राफी और बैकग्राउंड म्यूजिक उम्दा है दोस्तों। कुछ एक्शन सीन बहुत ही अच्छे हैं इस फिल्म में। पॉजिटिव से ज़्यादा नेगेटिव बातें बहुत है, तो चलिए वो भी देखते हैं। तमिल फिल्म जिगर ठंडा का ये रीमेक है। एक्चुअली ये जो खुद कोरियन फिल्म और डर्टी कार्निवल का रीमेक थी। इस कहानी को साजिद नादियावाला ने घुमा फिरा कर साथ ही साथ लिखा है, साथ ही फरहान सामजी ने स्क्रीन पे इसका लिखा है और सारे लोग मिलकर भी एक मनोरंजन फिल्म नहीं लिख सके, या यूँ कहे ज़्यादा मसाला डालने की कोशिश में पूरे खाने का टेस्ट बिगाड़ दिया है दोस्तों। तो चलिए अब कंक्लूजन पर आते हैं, क्या हमें ये मूवी देखनी चाहिए? बच्चन पांडे जैसी फिल्म मनोरंजन के लिए बनाई जाती है, लेकिन फिल्म की कॉमेडी, एक्शन और ड्रामे में इतना दम नहीं है दोस्तों कि दर्शकों को थिएटर में बिठाए रखे। दो चार सीन छोड़कर बच्चन पांडे अगर हम छोड़ दें तो बच्चन पांडे देखने में कुछ हासिल हमें नहीं होता। कुल मिलाकर बच्चन पांडे में ना तो कॉमेडी है, ना एक्शन है, ना रोमांस है। ये सारी चीज़ें आपको शायद ही ढूंढने से मिले। हम अपनी ओर से इस फिल्म को पाँच में से दो स्टार देते हैं। एक स्टार अक्षय कुमार का ज़बरदस्त लुक और अपने कैरेक्टर पर पकड़ और एटीट्यूड के लिए, और दूसरा स्टार बैकग्राउंड म्यूजिक के लिए।
बाकी तीन स्टार कटेंगे। एक तो स्टोरी को घुमा फिरा देना, एक स्टार कलाकारों का सही इस्तेमाल ना कर पाना और एक स्टार कहीं पर भी गाने और कहीं पर भी एक्शन सीन डालने के लिए। तो दोस्तों, कैसे लगा आपको बच्चन पांडे इस मूवी का रिव्यू कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए। वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। ऐसे ही आप सब्सक्राइब करेंगे तो अगली वीडियो में हमारी मुलाकात हो सकेगी। वीडियो यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।